हेलो वीवर, हमारी यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है, आज हम आपको एक सिल्वार की कटिंग बताएंगे, वो भी बिल्कुल सिम्पल तरीके से, सिल्वार का माप देख लीजिए, सिल्वार की लेंथ है 38.5 cm, शुरू करते हैं, देखे, देखे, इस अलवार के लिए हमें अलग-अलग कपड़ा दे रखा है, यानि सामने के पल्ले के कपड़ा अलग और जो साइड में डलते हैं, जो सूएं उनका अलग, यह हमें सामने वाले पल्ले के कपड़ा दे रखा है, यह देखे, यहां से हमारी मूरी निकलेगी नीचे की कर लेते हैं यह गया हमारा एक पल्ले का कपड़ा इसके उपर ही हमें दूसरे कप्ड़े के दूसरे कपले कपड़ा रखना पड़ेगा ऐसे हमारा दूसरा पीस हो गया आप इसकी और हम आ भी होग है थाफिक दोनों सेम रहें लैंप में हमारी सलवार की लेंद्ध है 38.5 cm हमें ये बैल्ट वाला सलवार बनाना है 38.5 में से 6 cm लगेगी उपर उसको कटिंग कर दीजिए 38.5 में से इसको कट करके 32.5 cm की हमारे पास लेंद्ध हुई तो हमें 32.5 में 1 cm जोड़ लीजिए ताकि वो स्टीचिंग के लिए रह जाए 32.5 में वन एड करिए 33.5 अब हमें 33.5 इंच की लंबाई लेनी पड़ेगी इसकी लेंद्ध आप देख लीजिए आपर त्यूरी कहा पर दिङार करनी ज़िए इस अंब्रョइडरी के उपर या इस से थोड़ी सी नीचे तो हमें यह लेन्थ लेनी हाँ 33 अग हम यहां से स्टार्ट करेंगे यह हमारी नीचे से कटींग करनी हमने यहां से 33 निशान लगाई hopeless थोड़ी उधर करती निशान लगाई है क्योंकि ये कपड़ा हमें पहले से कटा हुआ दे रख है अलग अलग पीस दे रखे हैं तो ये इसका कटिंग का तरीका भी थोड़ा सा अलग रहेगा यह हमारे यामने पूरे आगे वाले पले लेने बैसे तो यह सेवन सैंटिम्टर या सिक सैंटिम्टरः होती है लेकिन हमें इसका कपड़ा ऐसे दे रखें कि हमें इस थाइप में हिसका है, इसकी कद्चिंग करने ही पड़े हैं। हमें क्या करना है यह यहां रखिए। और जो सुफुम का कपड़ा होता है है में यह दे रख यह बिल्कुल कòng दे रख और है सलिए इसको फोर रिष्से में डिवाइट करें ग i यह फोल्ड कर लीजिए और इसको इसके पास रखिए हमें मूरी लेनी है 7 cm त्यार करनी है सेवन से आप एक एड़ इंच थोड़ा ज्यादा ले सकते हैं दो इंच भी ज्यादा ले सकते हैं ताकि बाद में कोई दिक्कत ना यह हमारा मूरी की चुड़ाई होगी और यह जो हमने फॉर पीस रखे थे इसका भी हमने थर्टी थ्री एंड हाफ इसकी लेंथ इसको मापने की वैसे कोई जुरूरत नहीं है आप क्या करेंगे हमारा आसन है 14 in and half 14 in and half में हमारा six inch के हमारी बैल्ट बनेगी उसमें बचेंगे eight and half उसमें nine and half आप निशान लगाईए यहाँ पर आप इस पॉंट को कि इस पाइट से मिला दीजिए अब इसकी कटिंग कर दीजिए यह बहुत ही आसान तरीका है बिल्कुल सीम्पल वे कि एक सलवार को बनाने का बिल्कुल सीम्पल वे इसमें कपड़ा कम दे रखा था इसलिए हमने यहां सिलाई लगाने के बजाएं यह वाले हमने त्यार कर लिए अच्छब को रोगा है बड़ुन त्यादों से नी नी उती की घर ब един्स्ती करिएs कि इसको बेच में से कडिंग कर लिय 정 है इसको बीच में से कडिंग कर लिजिए थो जितियार है रहने जए आया सिर्फ के लिए राहने है अदे इस हमारे स सीऩर रिपालतव कर लिए रहां है यह प्रंबained कर लिए यह कडिंग कर लिय ओंडए है ताकि सिलते वक्त कोई भी जंजट ना रही है यह हमारे एक सिंपल तरीका हो गया सिलवार को कटिंग करने का अब हमने क्या करना है इसमें बैल्ट जोड़नी है बैल्ट का कबड़ा हमारे यहां से निकलेगा जो हमारे यह फालतु बचा हुआ था अब से पहले इसको सीधा काट लीजिए अब हमें इसमें 6 cm की लेंध रखनी है बैल्ट की उसमें 6 में 2 cm इसको एड़ कर लीजिए कपड़ा अंदर मोडने के लिए 8 cm अगर आपको यह बैल्ट पूरी पड़ती है तो ठीक है नहीं तो इसमें आप इस साइड जोड़ लगा सकते हैं यह हमार बैल्ट का कपड़ा अब यह सल्वार कट चुक हैं नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी स्टीचिंग दिखाएंगे अपको धन्यूद्ट का कपड़ा बैल्से पुरम आपको पाल शोड़ यह साइड वान्यूद्ट का कफड़ा है झाल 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 झाल